अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, यूनिट नंबर फोर का आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Strategies for Provisioning Literacy Classroom. और अब उसमें हम देखेंगे कि हमारे पास Writing Tools का होना क्यों ज़रूरी है और वो क्या होते हैं। तो let's see it कि हमारे पास Writing Tools क्या होते हैं। रिसर्च हमें ये बताती है कि अगर हमारे पास क्लासरूम के अंदर इस किस्म के प्ले एरियाज़ मौजूद हों, जैसे कि हम यहाँ पढ़ें business office, kind of library, kind of kitchen, kind of post office, और उन एरिया में उससे रिलेटेड लिटरेसी टूल्स रखे हों तो बच्चे ना सिर्फ उनको इस्तेमाल करते हैं खेलने में बल्कि उनको पढ़ते हैं और प्रिटेंड करते हैं कि they know how to use them. Like post office में डेफिनेटली स्टैम्प्स भी होंगी, पोस्ट ऑफिस में डेफिनेटली डिफरेंट किस्म के स्टैम्प्स के साथ साथ पेन भी होगा, पेंसिल भी होगी, एनवलॉप्स भी होंगे, पेपर्स भी होंगे। हो सकते हैं हम खतूत बना लें, उनके प्रिंट आउट निकाल लें, लेटर्स के प्रिंट आउट निकाल लें। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो बच्चे इस्तेमाल करते हैं जिससे उनकी राइटिंग स्किल्स डेवलप हो सकती हैं। हम इसकी एग्जांपल देखते हैं कि हमारे पास क्या है। लिटरेसी प्रॉप्स आपके मुख्तलिफ़ किस्म के एरिया में हो सकता है, जैसे आपकी टेलीफोन बुक है तो वहाँ ओरिजिनल टेलीफोन सेट रखा हुआ होता है। कुक बुक हो सकती है जहाँ रेसिपी कार्ड्स हों और कुकिंग कॉर्नर हो, वहाँ पे आप रेसिपी बुक्स भी रख सकते हैं, रेसिपी कार्ड्स भी रख सकते हैं। Calendar, marker, multiple pair of scissors, और कहाँ हो सकती हैं, न्यूज़पेपर वाले एरिया में हो सकती हैं। अपॉइंटमेंट बुक्स हो सकती हैं, मैगजीन्स हो सकते हैं, पॉइंटर, मार्कर, सिग्नेचर, स्टैम्प्स और बुक्स, ये सब इकट्ठे रखी जा सकती हैं किसी स्पेसिफिक एरिया के अंदर। जहाँ आपने कंप्यूटर रखा हुआ है वहाँ आप कलरफुल कीबोर्ड रख सकते हैं, स्पीकर रख सकते हैं, माइक रख सकते हैं। आप पोस्टेड नोट्स के साथ एनवलॉप्स रख सकते हैं, पोस्टर्स के साथ आप स्टैम्प्स रख सकते हैं। ये इस किस्म के सपोर्टिंग मटेरियल और टूल्स हैं, जब हम इन्हें प्ले एरियाज़ में रखते हैं तो बच्चे इन्हें खेलते हैं, आ, बच्चे इससे रीडिंग भी सीखते हैं, राइटिंग भी सीखते हैं, लिसनिंग, और इनकी स्पोकन स्किल्स भी डेवलप होती चली जाती हैं। राइटिंग टूल के लिए और सरफेसेस के लिए हमारे पास क्या चीज़ें हैं? जितनी हमारे पास क्रिएटिव टूल अवेलेबल होते हैं, जैसे कि क्रेयॉन्स हैं, पेंसिल्स हैं, हाईलाइटर हैं, चॉक हैं, पेन है, बच्चों का उतना मज़ा आता है उनको इस्तेमाल करने में, चाहे वो स्क्रिबलिंग ही कर रहे हों। और ये याद रखिए, स्क्रिबलिंग उनकी राइटिंग की फाउंडेशन है। आ, बच्चों को मज़ा आता है क्रिएटिव किस्म के प्रिंट बनाने में, टाइपराइटर यूज़ करने में, स्टेंसिल्स को वो यूज़ करने में, स्टिकर्स को वो यूज़ कर सकते हैं, स्टैम्प्स को वो यूज़ करते हैं, और ये तमाम उनकी राइटिंग की फाउंडेशन है। जहाँ वो एक पेपर लेते हैं, जहाँ उनके पास इंक होती है, a kind of a pen होता है, या स्टैम्प होती है, या स्टिकर्स होते हैं, और फिर वो उसको डिस्प्ले करते हैं अपने पेपर के ऊपर।
आ, इसलिए आपको वैरायटी ऑफ पेपर की ज़रूरत है क्लासरूम में, स्टाइल्स की ज़रूरत है, साइज़ की ज़रूरत है, टाइप की ज़रूरत है। पेपर की डिफरेंट डायमेंशन हो सकती है, डिफरेंट डायमेंशन से मतलब ये कि डिफरेंट उसकी मोटाई हो सकती है, उसका वेट हो सकता है, उसका गेज हो सकता है। हमारे पास क्या है? हमारे पास चार्ट पेपर मौजूद हैं, ग्राफिक पेपर मौजूद हैं, पोस्ट कार्ड मौजूद हैं जिनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसी बुक्स मौजूद होती हैं जिनके अंदर कुछ भी लिखा नहीं होता या सिंपल नोटबुक होती हैं, ड्राइंग बुक होती हैं, स्केच बुक्स होती हैं, उनके पेपर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। पेपर के अलावा वाइट बोर्ड है, मैजिक बोर्ड है आ, और इस किस्म की चीज़ें हैं जो कि राइटिंग सरफेस के तौर पे बच्चे बड़ी फ्रिक्वेंटली और बड़े ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कि जो बच्चे काम करते हैं उसे कितनी देर डिस्प्ले रखना चाहिए और कितनी देर बाद वो उन चीज़ों को चेंज कर देना चाहिए। तो क्लासरूम के अंदर जो बच्चे लिटरेसी प्रॉप जिसको आप डिस्प्ले कर रहे हैं उसे फ्रीक्वेंटली चेंज कर देना चाहिए। अमाउंट कहते हैं कि दो से तीन हफ्तों के दरमियान जो भी आपने सेटिंग या डेकोरेशन की हुई है या वोकेबलरी बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाई हुई है उसे चेंज कर लें ताकि बच्चे नई वोकेबलरी की तरफ आ जाएं। आ, अगर आप चाहते हैं कि बच्चे जो हैं वो स्टिमुलेटेड रहें, मोटिवेटेड रहें, तो जो कुछ भी बच्चों का आप रिटन वर्क उनको शो कर रहे हैं वो दो हफ्तों से ज़्यादा शो अप ना करें, उसके बाद उसको चेंज करें और उन्हें नए प्रॉप से, नए वर्ड से इंट्रोड्यूस करवाएं। आ, एक ये भी कहा जाता है कि इट इज़ गुड कि आप बच्चों को रोज़ाना की बेसिस पे एटलीस्ट एक नई किताब से ज़रूर इंट्रोड्यूस करवाएं। आप बैलेंस रखें कि आज जो किताबें आप इस्तेमाल करने जा रहे हैं आप वो उसके अंदर किस किस्म का मटेरियल इस्तेमाल किया गया है, क्या वो आप फिक्शंस पढ़ा रहे हैं, आप कॉमेडीज़ लेकर आ रहे हैं बच्चों के लिए, फैबल्स हैं या वो फैक्ट्स और साइंटिफिक फैक्ट्स के ऊपर बेस्ड हैं। आ, इन तमाम जॉनरास को सामने रखते हुए हम एक बैलेंस अप्रोच के साथ बच्चों को नई किताबें फ्रिक्वेंटली दो दिन बाद, तीन दिन बाद या रोज़ाना के बेसिस पे इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं।